सोशल मीडिया Bharat bandh के बारे में पोस्ट से भरा पड़ा है और मुझे यकीन है कि आप सोच रहे होंगे कि ये कोलकाता बलात्कार और हत्या मामले के समर्थन में है। नहीं, ये बिल्कुल अलग कारण से है। रुकिए। एक अगस्त 2024 को भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने एक ऐतिहासिक फैसला सुनाया। अपने फैसले में इसने आरक्षण उद्देश्यों के लिए SC और ST समूहों को और उपवर्गीकृत करने की बात कही। उन्होंने SC ST कोटा से creamy layer को बाहर करने और शिक्षा और रोजगार में SC ST समूहों के उन लोगों को प्राथमिकता देना सुनिश्चित करने का सुझाव दिया जिन्हें वास्तव में आरक्षण की आवश्यकता है। Supreme Court के फैसले के बावजूद SC ST समुदाय के लोग कोर्ट के फैसले से सहमत नहीं हुए। यही वजह है कि उन्होंने Bharat bandh का ऐलान किया। विरोधी पार्टी कांग्रेस के Rahul Gandhi ने कहा कि Supreme Court का फैसला गलत है और आरक्षण उनका अधिकार है। NACDAOR और RBSS SC ST राज्य संघों द्वारा समर्थित सबसे बड़े संगठन हैं। राजस्थान से सबसे ज़्यादा समर्थन मिलता है। इन दोनों संगठनों ने 21 अगस्त 2024 को शांतिपूर्ण देशव्यापी हड़ताल की घोषणा की। वे Supreme Court के फैसले का विरोध कर रहे हैं। ये सुबह छह बजे से शुरू होकर शाम छह बजे तक चलेगा। उन्होंने जनता से स्कूलों और कॉलेजों, व्यापारिक प्रतिष्ठानों और सार्वजनिक परिवहन को बंद करके सहयोग करने का आग्रह किया। NACDAOR ने केंद्र सरकार से Supreme Court के फैसले को खारिज करने का भी आग्रह किया। अब मैं आपको उनकी अन्य मांगे बताता हूँ। उन्होंने एक नए केंद्र कानून की मांग की जो न्यायिक शासन से सुरक्षित हो। इसने मांगों की एक सूची भी जारी की जिसमें सरकार से SC ST समुदाय के लिए सामाजिक न्याय और समानता सुनिश्चित करने को कहा गया है। अब देखते हैं क्या होता है। यही कारण है कि पूरे भारत में शांतिपूर्ण विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। विरोध प्रदर्शन के रूट और नियमों पर बात करने के लिए राजस्थान, झारखंड और यूपी पुलिस से जुड़े।
सभी कानूनों का पालन करने के लिए पुलिस ने उन्हें बहुत समर्थन मिला। अद्भुत! इस तरह पूरे भारत में विरोध प्रदर्शन किए जा रहे हैं। हालाँकि सरकार ने घोषणा की कि सरकारी व्यापार, परिवहन, सार्वजनिक जल आपूर्ति, स्कूल, कॉलेज आदि खुले रहेंगे।